तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बेसन की एकदम यूनिक नए तरीके की एकदम डिफरेंट सब्जी। इसे बनाना बहुत ही आसान है। जब भी आपको घर में समझ ना आए क्या सब्जी बनाना है तो इस बेसन की सब्जी को ज़रूर ट्राई करिएगा, बड़ी ही टेस्टी बनती है। तो इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो मैंने बिल्कुल अलग तरीके से इसको बनाया है। बनाने का तरीका थोड़ा डिफरेंट है, तो ज़रूर वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को भी लाइक कर लीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो बेसन की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा बेसन। तो एक कटोरी यहाँ पर मैंने बेसन लिया है, इसको बाउल में कर लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ी सी हल्दी कलर के लिए और थोड़ा सा नमक डालेंगे और डालूंगी यहाँ पर मैं कुटी हुई लाल मिर्च। आप इसकी जगह सिंपल लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन कुटी लाल मिर्च से थोड़ा स्वाद भी अलग आता है। और मैंने इसमें डाल दी है कसूरी मेथी, थोड़ा क्रश करके ही डाला है। तो अब मैं इसमें डाल दूंगी थोड़ा सा सरसों का तेल और इन सभी चीज़ों को करेंगे अच्छे से मिक्स। और इतनी चीज़ें आपको डालनी है। अब क्या करना है, इसका डो लगाना है, मतलब आटा लगाना है। हमेशा बेसन का जब भी आटा लगाएं तो आपको थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है। बेसन गूंथने में ज़्यादा पानी नहीं लगता है, आप हमेशा याद रखें, बस थोड़ा-थोड़ा पानी आपको डालना है, एक से दो दो चम्मच, और बस तीन से चार चम्मच लगता है। इतना डो अच्छे से आसानी से लग जाता है। तो यहाँ देखिए जो पानी लिया था ना आधी कटोरी, थोड़ा सा लगा है, देखिए कितना सारा बच गया। अब थोड़ा सा मैंने हाथों में ले लिया है तेल सरसों का और बढ़िया से चिकना देखिए आटा लगा लिया है। इससे ये होता है चिपकता नहीं हाथों में और बढ़िया से सॉफ्ट ये बेसन का आटा लगता है। ढककर रखेंगे पाँच मिनट, तब तक बनाएंगे मसाला। तो मिक्सी जार ले लिया है, दो प्याज मीडियम साइज के कट कर लिए हैं, लहसुन लिया है, अदरक लिया है, पाँच से छः छोटी छोटी हरी मिर्च ले ली है। क्या करेंगे, इनको इसी में डालकर दरदरा पीसना है, ज़्यादा महीन नहीं पीसना है। आप आप इन सब चीज़ों को कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। और यहाँ देखिए ये सब चीज़ें दरदरी पिस चुकी हैं, इसको कटोरी में निकाल लेंगे। तो अब देख लेते हैं आटा। तो यहाँ पाँच मिनट हो चुके हैं और बेसन का आटा भी बढ़िया से फूल चुका है, सेट हो चुका है। अब हल्का सा देखिए चकले पर इसको थोड़ा सा चिकना कर लेंगे, तो फटाफटा हो जाता है ना, तो चिकना आराम से हो जाएगा। अब बस इसके बड़े-बड़े से इस तरीके से रोल बना लेंगे, देखिए इस तरीके से। और अगर आपका चिपकता है तो हल्का हाथों में ऑयल भी लगा सकते हैं। इस तरीके से देखिए लोई बना ली है और इसमें आपको सरसों का तेल हल्का सा लगा के रख देना है। और देखिए बेलन में भी मैंने लगा लिया है। आप इस तरीके से भी बेल सकते हैं तेल लगाकर, नहीं तो आप आटा या बेसन लगाकर भी बेल सकते हैं। नहीं तो आसानी से जब तेल लगा लेते हैं ना, बहुत ही आसानी से बिल जाती है इस तरीके से।
देखिए, अगर किनारे पर फट रहा है तो आप हाथों से भी कर सकते हैं, लेकिन अगर फट रहा है तब भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हमें इसे रोल करना है, वो ढक जाता है अंदर से। अब आपको ले लेना है एक पिज़्ज़ा कटर और देखिए इस तरीके से इसको हाफ डिवाइड करना है। फिर देखिए फिर से चार डिवाइड में कर देना है, फिर से इस तरीके से कट करना है। आपको इस तरीके से ट्रायंगल शेप में ये देखिए कट हो जाती हैं पट्टियाँ, इस तरीके से आपको कट कर लेना है। चाकू की सहायता से भी बड़ी आसानी से कट हो जाती है। एकदम डिफरेंट ये बेसन की सब्जी है, बनाना बहुत ही आसान है, एक बार ज़रूर बनाइएगा। अब क्या करना है, आपको इस तरीके से रोल करना है। देखिए हल्का सा दबा देना है और बस एक फिंगर की सहायता से हल्के से आपको इस तरीके से प्रेस करना है। बहुत ही अच्छे से रोल ये बन जाता है, डिज़ाइनदार, बहुत ही देखने में प्यारा भी लगता है और इसकी सब्जी तो बड़ी ही टेस्टी बनती है। आप जब भी ये सब्जी बनाएंगे देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा। और देखिए इसी तरीके से सारे बना लेने हैं। देखिए हल्का सा देखिए प्रेस करें, जब भी मैं कह रही हूँ ना, जब पूड़ी बनाते हैं ना इसकी तो फट रही है तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये देखिए इस तरीके से बंद हो जाती है और बस एक फिंगर की सहायता से आपको इस तरीके से रोल बना लेने हैं। कितने बढ़िया डिजाइनदार बने हैं आप देख ही सकते हैं और कितनी आसानी से बन जाती हैं। आप तीन चार पूड़ियाँ बन जाती हैं, बना कर रख लीजिए, फिर इस तरीके से फटाफट बना लीजिए। देखिए कितने देखने में प्यारे लग रहे हैं ये रोल। इनको आप चाय के साथ फ्राई करके भी खा सकते हैं, बड़े ही टेस्टी लगेंगे। अब करना है इनको बॉयल। तो इधर मैंने कढ़ाई में रख दिया है पानी, पानी में बॉयल आ जाए उसके बाद ये आपको बेसन के रोल डाल देने हैं और बस इसको स्टीम करना है चार से पाँच मिनट। आपको कैसे पता चलेगा, ये जो रोल है ना फूल कर डबल हो जाते हैं और देखिए बड़ी आसानी से बॉयल हो जाते हैं, एकदम से फटते नहीं हैं। तो यहाँ पर पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसको निकाल ले रही हूँ झारे में और एक चम्मच ले ले रही हूँ, आसानी से निकल जाते हैं, एक भी नहीं टूटते हैं। आपको इस तरीके से बॉयल करना है, पानी को बिल्कुल नहीं फेंकना है, इसको ग्रेवी में यूज करेंगे। अब चलिए बना लेते हैं फाइनल सब्जी। कढ़ाई फिर से वही रखी है, सरसों का तेल डाल दिया है, गरम कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे जीरा और जीरा जैसे ही क्रैक हो जाए इसमें डालेंगे हींग। तो हींग ज़रूर डालें क्योंकि बेसन की जब भी सब्जी आप बनाएं तो हींग ज़रूर डालें। अब यहाँ खड़े मसाले ले लिए हैं, थोड़ी सी काली मिर्च, दो लौंग और दो तेज पत्ते इसी में डाल देंगे। इससे जो सब्जी का टेस्ट बड़ा ही अच्छा आएगा। थोड़ा सा मिक्स कर दिया है। अब ये जो देखिए प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च जो पीसी थी ना दरदरी, उसको डालकर इसको सुनहरा भून लेना है। ज़्यादा डार्क आपको नहीं भूनना है, बस एक से दो मिनट लगेंगे, ये प्याज है ना भुन जाएगा। देखिए प्याज को मैंने यहाँ भून लिया है। अब मैंने यहाँ पर ले ली मसाले, आधी चम्मच हल्दी मसाला, एक चम्मच धनिया मसाला, लाल मिर्च ली है थोड़ी सी हरी डाली है ना, और थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च और गरम मसाला, स्वाद अनुसार नमक। इतने ही बेशक मसाले लिए हैं और बस थोड़ा सा वही पानी डाल देंगे और बढ़िया से करेंगे इन मसालों को मिक्स। मसाले जैसे ही मिक्स हो जाए उसके बाद डाल देंगे एक मीडियम साइज की टमाटर की प्यूरी। और बस थोड़ा सा पानी और डाल देंगे, बढ़िया से मिक्स करके। अब इन सारे मसालों की करनी है अच्छे से भुनाई। तो दो से तीन मिनट लगेंगे, अच्छे से ये मसाले भुन जाएँगे। तो चलिए मसाले को अच्छे से भून ले रही हूँ। देखिए बढ़िया से मसाले हैं ना, यहाँ पर भुन चुके हैं। देखिए कढ़ाई भी छोड़ जाती है और देखिए तेल भी उभर कर आ जाता है। और देखिए बढ़िया से मसाले में खुशबू आ रही है, बहुत ही बढ़िया टेस्टी सब्जी बनती है। अब ये देखिए जो पानी बेसन का बचा था ना, जो बॉयल किए थे रोल, तो वही डाल देना है और उसी के बराबर मैंने और पानी डाल दिया है। और पानी यहाँ जो ग्रेवी है ना, जैसे आपको रखनी है वैसे यहाँ पानी आप ऐड कर सकते हैं, क्योंकि ये सब्जी है ना बाद में भी थिक होती है। आप अगर चावल के साथ बना रहे हैं तो ग्रेवी अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो मैंने ढक कर इसको दो मिनट पका लिया है ग्रेवी को, जैसे उबाल आ जाए ना उसके बाद ही आपको ये रोल डाल देने हैं। देखिए बस बढ़िया से कर देना है मिक्स। और देखिए अभी आपको ग्रेवी ज़्यादा लग रही है, बिल्कुल नहीं है, ये सब्जी थिक होती है बाद में बनने के बाद। अब इस सब्जी को हमें पकाना है पाँच से छः मिनट मीडियम से थोड़ी कम गैस पर, आराम से पकने देना है। तो चलिए पक जाए उसके बाद मैं दिखाती हूँ। तो ये देखिए फाइनल ये बेसन की एकदम नए तरीके की डिफरेंट सब्जी बनकर है तैयार। आप देख ही सकते हैं इसकी ग्रेवी है ना परफेक्ट है। इस ग्रेवी का स्वाद बड़ा ही टेस्टी आता है।
थोड़ी सी कसूरी मेथी हल्का सा इसको क्रश करेंगे और इस तरीके से।
अब इसमें मैं डाल दूंगी क्रश कर कर कसूरी मेथी। अगर कसूरी मेथी नहीं है तो हरा धनिया भी डाल सकते हैं। बढ़िया से करेंगे मिक्स। तो फाइनल सब्जी बनकर तैयार है। तो ये देखिए बेसन की एकदम नए तरीके की ये देखिए सब्जी बनकर तैयार है। तो एक बार इस सब्जी को आप जिसे भी खिला देंगे ना, आपसे पूछेंगे कि इसको बनाया कैसे है, बड़ी ही टेस्टी बनेगी, आपकी तारीफ़ ही तारीफ़ करेंगे। जब घर में सब्जी कोई समझ ना आए तब भी ये सब्जी बना सकते हैं, और जब मेहमान भी आ जाए तब भी उनको बनाकर खिला सकते हैं। बड़ा ही बनाना आसान है। अगर आज की रेसिपी ये besan ki sabji बनाना आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।